जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। आज के क्लास में सीखेंगे marksheet में डिवीजन निकालना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ इफ फार्मूला का इस्तेमाल करेंगे हम, यहाँ इफ फार्मूला नेस्टेड इफ का भी इस्तेमाल होगा ताकि बहुत सारे इफ यहाँ पे यूज होंगे। आइए देखते हैं। सबसे पहले टाइप करेंगे equal to if bracket open mean छोटा है कहाँ से कहाँ तक, तो ये हिंदी से, तो हिंदी है आई सेवन में, तो आई सेवन से लेकर के I seven sorry I seven I seven से लेकर के कहाँ तक, तो एम सेवन तक, लेस देन थर्टी यानी लेस देन तीस से क्या है कम है, तो कॉमा वो फेल कर जाएगा। डबल कोट के अंदर आपको टाइप करना है फेल, ब्रैकेट क्लोज कर लेना है, फिर देना है कॉमा, फिर लगाना है इफ ब्रैकेट ओपन। अब हम चलेंगे परसेंट में, तो परसेंट है मेरा ओ सेवन में, तो टाइप करेंगे ओ सेवन बड़ा और बराबर है साठ का कॉमा, तो डबल कोट के अंदर लिखेंगे फर्स्ट, डबल कोट क्लोज करेंगे, फिर comma if bracket open O seven बड़ा और बराबर है पैंतालीस का, फोर्टी फाइव का, कॉमा, तो डबल कोट के अंदर लिखेंगे सेकंड, डबल कोट क्लोज करेंगे, फिर देंगे यहाँ पे कॉमा, फिर टाइप करेंगे if bracket open O seven बड़ा और बराबर है तीस का, कॉमा, डबल कोट के अंदर लिखेंगे three R D third, third को डबल कोट से क्लोज करेंगे। अगर इसमें से कुछ नहीं है कॉमा, तो वो क्या करेगा, फिल करेगा, तो डबल कोट के अंदर लिखेंगे fail F A I L और डबल कोट क्लोज करेंगे। चार बार ब्रैकेट ओपन है तो चार बार ब्रैकेट को क्लोज करके इंटर प्रेस करेंगे तो ये डिवीज़न आपको निकल करके आ जाएगा। दोस्तों अगर आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पे, यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे तो आपको यहाँ पे पूरे के पूरे डिवीज़न यहाँ पे दिखाई दे देंगे आपको। आप यहाँ से डिवीज़न को नोट कर लीजिए और नोट करके ये डिवीज़न आप आसानी से लगा सकते हैं और इसे समझ सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पे नए हैं तो घर बैठे कंप्यूटर सीखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो। Thank you for watching.